नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Tech Indifact में। यहाँ हम आपके लिए टेक्नोलॉजी से जुड़े बहुत ही कमाल के tips and tricks और अनबॉक्सिंग और टेक्नोलॉजी से जुड़ी कुछ जानकारियाँ आपके साथ शेयर करते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको स्मार्टफोन के बारे में कुछ ऐसे मिथ्स के बारे में बताऊंगा जो लोग मानते तो हैं पर सच्चाई से उनका दूर दूर तक कोई संबंध नहीं होता है। तो टाइम वेस्ट न करते हुए शुरू करते हैं। myth नंबर एक, ज़्यादा रैम मतलब बेहतर फ़ोन। दोस्तों, वैसे तो ज़्यादा रैम होना अच्छी बात है, पर मान लीजिए एक फ़ोन जिसका रैम छः जी बी है और वहीं दूसरा फ़ोन जिसका रैम सत्रह जी बी है, इसका मतलब ये तो नहीं है कि सत्रह जी बी वाला फ़ोन बेहतर देगा परफॉर्मेंस। दोस्तों, रैम का फंडामेंटल अगर सरल भाषा में आपको बता दूं तो रैम का काम होता है एक साथ आपको फ़ोन में कई ऐप्स को रन करा सकते हैं और इसे रन कराने में किसी भी प्रकार का बग या ग्लिच देखने को नहीं मिलेगा। बस रैम का एक काम होता है जो स्मार्टफोन में किया जाता है। परफॉर्मेंस अच्छी होने के लिए प्रोसेसर, रैम, ग्राफिक कार्ड और ओएस यानी कि एंड्रॉयड वर्जन, ये सभी का बेहतर ऑप्टिमाइजेशन होना जरूरी है। दोस्तों, myth नंबर दो, अधिक मेगापिक्सल का मतलब बेहतर कैमरा। मेगापिक्सल वॉर वर्षों पहले समाप्त हो गया। अब तो डिजिटल कैमरे को पॉइंट एंड शूट करें और आजकल का मेगापिक्सल वॉर का मतलब एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश है। बॉक्स पर जितनी बड़ी संख्या होगी उतना अच्छा कैमरा होगा। मेगापिक्सल में एक कैमरे की मात्रा वास्तव में केवल यह बताती है कि आप इसके साथ कितनी बड़ी तस्वीर ले सकते हैं। दोस्तों, आपको कोई बैनर तो बनाना नहीं है। यदि आप एक अच्छे फ़ोन कैमरे की तलाश कर रहे हैं तो मेगापिक्सल को अनदेखा करते हुए एमपी की गणना न करें। इसके बजाय महत्वपूर्ण आंकड़ों को देखें, जैसे कि सेंसर की गुणवत्ता, लेंस और छवि प्रोसेसर, जैसे कि सोनी के लेंस, सोनी के प्रोसेसर, ये अच्छे कैमरेज आते हैं। myth नंबर तीन, बैटरी बचाने के लिए अपने सिस्टम फंक्शन को ऑफ कर देना। दोस्तों, कई लोगों का मानना है कि बैटरी लाइफ को ज़्यादा करने के लिए अपने ब्लूटूथ और वाईफाई को ऑफ रखना चाहिए, चार्ज करते समय airplane mode लगाना चाहिए। और आपको बता दूं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आजकल के स्मार्टफोन इतने स्मार्ट हो चुके हैं कि इस प्रकार की ऑप्टिमाइजेशन खुद ही कर लेते हैं, इनका कोई बैटरी पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। दोस्तों, तो आज से आप airplane mode लगाना छोड़ दीजिए। अगर airplane mode पर लगा करके बैटरी अगर चार्ज करनी है तो इसका मतलब आपका स्मार्टफोन स्मार्ट कहाँ रहा। myth नंबर चार, दोस्तों सभी लोग सोचते हैं फ़ोन को अपडेट कर लेने से फ़ोन की परफॉर्मेंस बेहतर हो जाएगी। दोस्तों, ऐसा सोचना सही भी है, पर सिर्फ उन फ़ोन्स में जो नए होते हैं। लेकिन पुराने फ़ोन को अगर हम एकदम नई वर्जन ओएस से अपडेट करते हैं तो वही हाल होगा कि एक मारुति 800 में फरारी का इंजन लगा देना, और ऐसा करने से आपका फ़ोन स्लो भी हो सकता है। myth नंबर पाँच, ट्रैकिंग से बचना। दोस्तों, कुछ लोग शातिर दिमाग वाले लोग होते हैं जो सोचते हैं उनको फ़ोन को स्विच ऑफ कर दें और ट्रैक नहीं हो सकता, airplane mode पर लगा दे तो ट्रैक नहीं हो सकता, या सिम कार्ड निकाल कर फेंक दें तो हम ट्रैक नहीं हो सकते। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि आप अपने फ़ोन के साथ कुछ भी करके देख लें और आप ट्रैक होने से कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि आपके हाथ में स्मार्टफोन है और उस मामले में भी यह स्मार्ट होता है, क्योंकि आपके फ़ोन का जो जीपीएस है उसको तो आप निकाल के फेंक नहीं सकते। ट्रैकिंग से बचने का बस दो आसान तरीके हैं, या तो आप अपने फ़ोन की बैटरी निकाल दें या फिर एंटी सिग्नल बैग में बंद करके रख दें। myth नंबर छः, ऐप्स को लेकर myth. दोस्तों, बहुत से लोगों का मानना है कि हमने प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड किया है तो बिल्कुल फ्रेश और सेफ होगा। तो आपको बता दूं दोस्तों, आपने जरूर सुना होगा कि गूगल ने अपने प्ले स्टोर में प्राइवेसी एंड पॉलिसी का उल्लंघन की वजह से इस ऐप को हटाया या फिर कई ऐप्स को हटाती रहती है। तो इससे आप समझ ही सकते हैं कि कोई ऐप आपको या और लोगों को टारगेट कर रही हो और जब तक गूगल को इसके बारे में पता चले तब तक यह बहुत लोगों को नुकसान पहुंचा चुकी होगी। तो फुल गारंटी नहीं है कि इंटरनेट पर हर चीज़ सही हो और लॉयल हो। myth नंबर सात, दोस्तों लोगों का सोचना है कि व्हाट्सएप पर आने वाली लिंक्स सभी सेफ होती हैं और सिक्योर होती हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। दोस्तों, आपको देखना होगा कि व्हाट्सएप पर कई तरह की लिंक्स आती रहती हैं। इस पर विजिट करने के लिए बैटरी फुल या फिर इस पर क्लिक करके आपको 200 का रिचार्ज मिल जाएगा या फ़ोन का कलर बदल जाएगा। इस पर क्लिक करने पे 500 का इनाम पाओ। दोस्तों, ऐसी लिंक तुरंत डिलीट कर दें, क्योंकि क्या पता आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में कुछ इंस्टॉल हो जाए और आपको पता भी ना चले और आपके फ़ोन के अंदर ही अंदर कुछ ना कुछ नुकसान भी कर सकती है। myth नंबर आठ, क्या airplane mode पर चार्जिंग बहुत जल्दी होती है? दोस्तों, ऐसा बहुत लोगों का मानना है कि चार्ज करते समय अपने फ़ोन को airplane mode पर लगा दे तो हमारा फ़ोन बहुत तेज चार्ज हो जाएगा। दोस्तों, इस बारे में भी एक myth है कि airplane mode पर लगाने से फ़ोन की नेटवर्किंग सिस्टम बंद हो जाती है, जिससे फ़ोन जल्दी से चार्ज हो जाता है। दोस्तों, ऐसा करने से ज़्यादा नहीं, सिर्फ या एक या दो परसेंट का ही अंतर आ सकता है। अगर रियल में आपको फास्ट चार्जिंग चाहिए तो अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके चार्ज करिए। myth नंबर नौ, कोई भी चीज़ की लिंक आ जाए आपके पास और या फोटो आ जाए और उसको शेयर और लाइक करने से पैसे मिलते हैं, ऐसी भी आपने फ़ोटो ज़रूर देखे होंगे। फेसबुक और व्हाट्सएप पे ज़रूर देखा होगा, जिसमें हॉस्पिटल में एडमिट कोई बच्चा या फिर कोई औरत की फ़ोटो होती है और नीचे लिखा होता है इसको शेयर करिए, एक शेयर के मिलेंगे पचास पैसे, जिससे मेरी मदद होगी। दोस्तों, ये बिल्कुल सही नहीं है, एकदम झूठ है। दोस्तों, फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करने से कोई भी कंपनी आपको कुछ भी नहीं देने वाली है दोस्तों, और ऐसे में हमें कोई भी चीज़ों को शेयर नहीं करना चाहिए। दोस्तों, जो जेन्युइन चीज़ें हैं उनको शेयर कीजिए ताकि आपकी मदद कोई ना कोई तो कर ही सके, लेकिन जिसमें एक शेयर से पचास पैसे या पंद्रह हज़ार रुपये मिल रहे हों उन पोस्ट को प्लीज़ ना फैलाएं और डिलीट करिए। दोस्तों, ये थी कुछ हमारे स्मार्टफोन से जुड़ी myth जो कि हम लोग मानते तो हैं लेकिन सच्चाई इनसे बिल्कुल दूर है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए।